नमस्कार दोस्तों पड़ाइफ और रुया चनल में आपका हादिक स्वागत है दोस्तों बहुत ही खुश कबरी है श्यांदार आप सब लोगों के लिए जिसका इंतजार कर रहे थे हर्याना के अंदर लाखों केंडिडेट हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की साइट पे आ यहां पे ओपनिंग डेट और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें दोस्तों इस चैनल के उपर डेली जितने भी गवर्मेंट जो से रिलेटर अपडेट्स होते हैं वो सारे अप्लोड की जाते हैं यह लिंक है दोस्तों ओन्लाइन कर पर दोज़ाइं 2019 तक इसके जो है और इसलेंगे अब बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या उनिसी दोस्तों और मेन मेन पॉइंट्स जो है चेक कर लेते हैं यह देखे डीटेल और पोस्त है टेकर यहां पर मेंसने टोटल 1100 पोस्त है दोस्तों इ इसमें क्या रहेगी दोस्तों प्याज्याद घृविजवेट होना ची यह वी ऐव पास कंड़िएट इसकेंदर च।्रमाई कर सकते हैं और हिंदी और संस्क्रिट में से एक सब्जेक्ट होना चीए तो BA past candidate इसके अंदर apply कर सकते हैं दोस्तो एज रही गठारा से लेकर 14 साल तक और पेज जो है ये pay scale है 1900 से लेकर 63200 तक ये pay है दोस्तो एज में छूट मिलेगी है निमानुसार जैसे 5 साल की छूट है SC candidates के लिए BC के लिए भी छूट है दोस्तो mention है इस paragraph में पूरी physical handicap के लिए 10 साल की छूट है दोस्तो एक-service man के लिए भी छूट है इसमें तो जो भी age relaxation है वो इस paragraph के अंदर mention है सारी की सारी अब बात करते हैं fees देखिए जो हर्याना के candidate है general के 100 रुपे fees है male के लिए female के लिए 50 रुपे SCBC और EWS के लिए अगर male है तो 25 रुपे fees है female है तो 13 रुपे है physical handicap के लिए कोई फीज नहीं है तो दोस्तो यह है अब जो selection होगा क्राइटेरिया रहेगा वही सेम है दोस्तो टोटर मिला के 100 नमर का exam रहेगा लेकिन रिटन एक्जाम उसमें 90 का होगा और 10 नमर आपको socio-economic के मिलेंगे दोस्तो टोटल का सो हो गया और यह जो है टोपिक्स हैं यहां पर वीडियो बना चुके हैं हम जब पटवारी की बरतिया आई तो उसी इस्ट्री करंट अफेयर लिट्रेचर जोग्रैफी सिविक्स एन्वार्मेंट कल्चर ओफर याना यह तो यानि के टोटल मिला के रिटन एक्जाम नमबर का होगा और दस नमबर होंगे आपके सोशियो और एकोनोमिक के यह सेम है दोस्तों दोफटवारी वाड़ा है वो और यह दोनों से विल्कुल सेम है अब रही बात दोस्तों एक्स्पिरिंस के भी मिलेंगे मार्क्स जो है जदस जदा आठ नमबर मिल सकते हैं अब रही बात मेन एक्जाम सेटूल कभ रहेगा वह हो वही है दोस्तों तेरे जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे एक्जाम होने और 18-08-2019 तक चलेंगे तो आपका ओन्नाइन एक्जाम भी हो सकता है सीवीटी भी हो सकता है और साथ में OMR बेस्ट भी हो सकता है वो डिपेंड करेगा सरकंस्टांसी पे कि गवर्मेंट जो है कै आपके एक्जाम चलेंगे तो यह थे दोस्तों नोटिस नोटिफिकेशन ओफिशल तो मैं उमीद करूँगा यह वीडियो आपको दूरू पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद तो आप इसको शेर करें दोस्तों ज्यादा बहुत ही अच्छी खबर है यह ज्यादा से ज सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद